हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज बिजलानी फिर से आपके सामने हाजिर हूँ एक नए पार्सल के साथ। और ये पार्सल बहुत ही प्रोस्पेक्टिव लोकेशन पे, आप बोलेंगे हमेशा की तरह प्रोस्पेक्टिव लोकेशन पे तो रहेगा ही। ये पार्सल है इंडिया के सबसे बड़े बिल्डर लोधा बेलमांडो की, जो उनकी साइट है लोधा बेलमांडो, उनका प्रोजेक्ट है। बिल्डर का नाम है लोढ़ा, लिस्टेड कंपनी है as a Macrotech developers N S E B S E पे। उनके पार्सल को लग के ये पार्सल है और ज़्यादा बड़ा पार्सल नहीं है, हार्डली एक एकड़ का पार्सल है और सराउंडिंग में बहुत कुछ है। अगर आप वेस्ट पुणे से तो आपको पता रहेगा वहाँ पे इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम भी है, गोदरेज के प्रोजेक्ट हैं, कोल्टे पाटिल के प्रोजेक्ट हैं, बड़े बड़े स्कूल्स आ रहे हैं, सिम्बायोसिस यूनिवर्सिटी है, मुकई चौक है जो बहुत बड़ा बस का टर्मिनल है पुणे सिटी के, और एक्सप्रेसवे है। तो बहुत ही प्रोस्पेक्टिव पार्सल हम लोग लेके आए। ये टोटल है एक एकड़ का, इसमें हम लोग डिवाइड भी करके आपको दे सकते हैं। आपको छोटा पार्सल चाहिए, सपोज आपको five thousand, ten thousand, fifteen thousand, minimum five thousand square feet का हमने वहाँ पे रेंज रखा हुआ है, क्योंकि मतलब उससे छोटे अगर प्लॉट देते हैं तो फिर वो प्रॉपर बंगलो बनना चाहिए। हमारा मकसद क्या होता है दोस्तों, सिर्फ प्लॉटिंग नहीं करनी है, वहाँ पे एक प्रॉपर बंगलो बनना चाहिए। और because इतनी लग्जरियस टाउनशिप को लग के है तो हम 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 लोगों का यही ट्राई रहता है कि कम से कम पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का तो प्लॉट वहाँ पे जाए। और उसके लिए आपको पहले साइट विजिट करनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा और उसके बाद हम लोग वर्कआउट कर सकते हैं। But yes, five five thousand thousand square feet की आठ प्लॉट है, total forty thousand square feet के अराउंड है। प्रॉपर आपको कंक्रीट के रास्ते मिलेंगे, underground drainage, electricity, proper gated community मिलेगी। और बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको डायरेक्ट गूगल लोकेशन पे लेके चलता हूँ, गूगल अर्थ पे लेके चलता हूँ और सराउंडिंग का पूरा डेवलपमेंट विजिट कराता हूँ और आपको एग्जैक्ट प्लॉट का भी लोकेशन दिखा देता हूँ। तो मैं आ जाता हूँ स्मॉल स्क्रीन पे। तो ये मैं आ चुका हूँ स्मॉल स्क्रीन पे, चलते हैं डायरेक्टली। ये फ्रेंड्स मैं आ चुका हूँ किवले, आप देख रहे हैं किवले मुकई चौक जो वेल नोन चौक है पी सी एम सी का। और आप जैसे अगर hinjewadi में भी प्लॉट देख रहे हो तो ये एरिया आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से अगर आपको hinjewadi जाना है, वाकड़ जाना है, बानेर जाना है, आपको एक भी सिग्नल नहीं लगेगा। यहाँ से आप किवले से टच करेंगे मुकई चौक को, डायरेक्टली ये रोड hinjewadi भी जाता है, पुनावले भी जाता है, ताथोड़े भी जाता है, बानेर भी जाता है, ऑल दो कात्रज तक स्ट्रेट रोड है और आपको कोई भी सिग्नल नहीं लगेगा। You can go in a fast way. अभी बहुत सारे लोग क्यूरी आती है कि we are looking a plot in Chandkhed. देखिए ये एरिया से चांदखेड़ या जो नेरे है बहुत ही इनसाइड है वो, मतलब कासरसाई जो हो गया वहाँ पे आपको डेवलपमेंट बहुत कम दिखेगा, बट इस एरिया में डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा है because of the express way, because of the ये जो बाईपास है कात्रज देहू बाईपास है, मतलब देहू देहू से शुरू होकर डायरेक्ट कात्रज जाता है विदाउट एनी सिग्नल, तो ये फास्ट लेन रोड है। तो ये सब डेवलपमेंट होने के कारण यहाँ पे आपको डेवलपमेंट काफ़ी ही स्पीड में होता हुआ दिखेगा। तो ये जो एरिया को हमने अभी टारगेट किया हुआ है, इसी एरिया में अभी अब हम लोग मल्टीपल पार्सल लेके आ रहे हैं। अभी एक दो पार्सल्स हमारे इस साइड में थे जो आप अभी कर्सर देख रहे हैं, यहाँ पे ये ये पूरा डेवलपमेंट हमने ही किया हुआ है और यहाँ पे ऑलरेडी अभी प्लॉट्स भी डिलीवर हो गए हैं इस वाले एरिया में। बाकी मैं आपको लेके चलता हूँ, अभी सराउंडिंग आपको दिखा देता हूँ किस तरह से यहाँ पे पूरा ओवरऑल डेवलपमेंट हो रहा है और ओवरऑल ये एरिया कैसा दिखता है। अगर मैं पूरा बर्ड आई व्यू लेता हूँ, मतलब आप देखेंगे तो this area is something की पूरी तरह से डेवलप्ड हो हो गया है। मतलब एक जो मेजर डेवलपमेंट होता है, जो साइन दिखते हैं, जो बड़े बिल्डर्स हैं, रोड्स हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, वो सब आ चुके हैं। और एज कम्पेयर टू मैं थोड़ा अंदर जाता हूँ, जो कि अंदर लोग, जैसे अभी मैं नेरे में देखता हूँ, पूरा अनऑर्गेनाइज डेवलपमेंट है, ऐसा कोई प्रॉपर आपको ऑर्गेनाइज डेवलपमेंट दिखेगा नहीं। या कासरसाई में भी देखूंगा ऑर्गेनाइज डेवलपमेंट आपको दिखेगा नहीं, पूरा हौच पौच है, थोड़ा बहुत डेवलपमेंट है और सब ये छोटे छोटे घर बने हुए हैं। या although Chandkhed, Chandkhed is something की मैं कहता हूँ कि अभी आप इमीडिएट वहाँ पे इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। चांदखेड़ बहुत बड़ा विलेज है, वहाँ पे आपको आने वाले पाँच सालों में भी जगह मिल जाएगा, अनलेस एंड अनटिल अगर रोड टच जगह आपको मिल रही है, अंदर आप लेते हैं तो हाँ। But if you are getting land near to Gahunje, Kivale, go for it. और अभी ये जो प्लॉट है ये Gahunje में ही आता है, सबसे बड़ी बात है। और ये जो आप लोढ़ा का टाउनशिप देख रहे हो, ये पुणे का नंबर वन टाउनशिप है, लोधा बेलमांडो। ये इनका मेन क्लब हाउस है और ये पूरा इस टाउनशिप को लग के ही ये पार्सल, मैं आपको एग्जैक्टली दिखाऊंगा कैसा वो पार्सल है। और ये लोढ़ा के अपोजिट ये मंत्रा का प्रोजेक्ट है और फिर इस साइड आ जाता है पिरामल ग्रुप का ये पूरा प्रोजेक्ट है। इस साइड ये फिर गोदरेज का प्रोजेक्ट है, गोदरेज का मॉल भी आ रहा है। ये आप जो कंस्ट्रक्शन देख रहे हो कार्निवल कार्निवल मॉल करके वहाँ आ रहा है। S N B P school है, कोनाल आइकोनिया का ये प्रोजेक्ट है। और उसके बाद यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ये कोल्टे पाटिल का प्रोजेक्ट है, मासुलकर सिटी, और भी बहुत सारे बिल्डर्स के यहाँ पे प्रोजेक्ट है। और यहाँ पे एकता कपूर की भी बिल्डिंग है, वो भी मैं आपको विजिबल करा देता हूँ। ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हो, this is own by Ekta Kapoor.
ये आप देख रहे हैं बिल्डिंग, ये पूरा बना हुआ है बिल्डिंग, ये मैंने आपको पूरा व्यू में भी करवा दिया। तो ऐसे ऐसे लैंडमार्क्स वहाँ पे हैं, तो आप प्लॉट लेते हैं तो आपको वैसा क्राउड मिलेगा। और इनकी बिल्डिंग में एक फ्लोर पे एक ही फ्लैट है। ये जो आप देख रहे हैं ना, इसका आप देखेंगे पूरा लेआउट, मैं तो अंदर से भी देख के आया हूँ। एक फ्लोर पे एक ही फ्लैट है और उन्होंने I don't know उनकी कॉन्टेक्ट्स इतने अच्छे हैं या बॉलीवुड के सारे लोगों ने वहाँ पे लिए हुए हैं फ्लैट्स। सो ये सब चीज़ें वहाँ पे हैं। और ये सिम्बायोसिस इंटर इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का ये पूरा पच्चीस एकड़ में स्किल एंड प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी का कैंपस है। ये आप जो देख रहे हैं, इसका भी मैं आपको पूरा व्यू करवा देता हूँ किस तरह से ये ये पूरा सिम्बायोसिस, ये भी वॉकेबल डिस्टेंस पे, ये जो आप सिम्बायोसिस यूनिवर्सिटी देख रहे हैं। और महाराष्ट्र में दो ही इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है, एक है वानखेड़े का जहाँ पे इंडिया ने वर्ल्ड कप भी जीता था दो हज़ार ग्यारह में, और एक है ये एम सी ए Gahunje का स्टेडियम, ये भी वॉकेबल डिस्टेंस है हमारे पार्सल से। तो ये सब बताने का मकसद यही है कि आपको मैं थोड़ा अवेयर करा सकूं कि आपको हम लोग कहाँ पे प्लॉट दे रहे हैं और क्या डेवलपमेंट है वहाँ पे। और एग्जैक्टली अभी मैं प्लॉट ही आपको बता देता हूँ। ये जो आप लोढ़ा का टाउनशिप देख रहे हैं पूरा, ये लोढ़ा का टाउनशिप ख़त्म होता है और यहाँ से Gahunje से रोड है। और ये जो लोढ़ा के आप बंगलोज देख रहे हैं, ये रिसेंटली उन्होंने बंगलोज बनाए, इसके बैक साइड में ही है हमारे पास वो पार्सल, पूरा एक एकड़ का पार्सल है। वो आप आएंगे तो मैं एग्जैक्टली आपको दिखा दूंगा, ऐसे मैप में आपको क्लियरली समझ में नहीं आ पाएगा। If you come down, आप आते हैं, ये जो आप स्क्रीन देख रहे हैं इसी एरिया में हमारा एक एकड़ का पार्सल है, you will get to know. और उसमें आपको प्रॉपरली गेटेड कम्युनिटी मिलेगी, Gahunje का आपको सात बारह बनेगा, लोढ़ा का बगल में लैंड है, लोढ़ा को लग के ही है वो पार्सल। एंड जो रेट है, रेट भी ज़्यादा हाई नहीं होने वाला है, it is going to be affordable rate. आपको मैं टेंटेटिवली अंदाज़ा दे सकता हूँ हार्डली एटीन हंड्रेड की रेंज में आपको अभी प्लॉट मिल सकता है, अठारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में। और वो भी ये जो आप देख रहे हैं ये बंगलोज, ये अभी जो लोढ़ा के बंगलोज हैं, ये ये भी शेयरिंग बंगलोज हैं जिनकी वॉल सेम है और काफ़ी छोटे बंगलोज हैं। इनका ही आप रेट पता कर सकते हैं, ऑलमोस्ट थ्री सी आर में एक बंगलो वो बेचते हैं, वो भी शेयरिंग वॉल वाला। और अगर आप हमसे प्लॉट लेते हैं इलेवन थाउजेंड स्क्वायर फीट या फाइव थाउजेंड स्क्वायर फीट का, आप एक स्पेशियस अच्छा खासा बंगलो बना सकते हैं। और लोकेशन भी मैंने आपको बता दिया, इसी एरिया में हमारा प्लॉट है। बाकी प्लॉट तक पूरा कंक्रीट का रास्ता है ग्राम पंचायत का, बाकी का हम लोग आपको डेवलप करके देने वाले हैं। और फिर से मैं बता रहा हूँ, हमारे प्लॉट को लग के मैक्रोटेक डेवलपर मतलब लोढ़ा का जगह है, तो वो भी एक यू एस पी पॉइंट है कि इतने इतनी बड़ी टाउनशिप हमारे प्लॉट को लग गई है। और ये जो आप देख रहे हैं ये एक्सप्रेसवे है जो डायरेक्टली इंटरसेक्ट होके जाता है Gahunje से। और ये अभी मैं आपको सॉफ्ट लॉन्च में, प्री लॉन्च में आपको बता रहा हूँ, ये प्लॉट्स के रेट बढ़ेंगे, हो सकता है थ्री थाउजेंड भी हो जाएँ, हो सकता है फोर थाउजेंड भी हो जाए, but if you are coming now like till first week of July you can get the rate of eighteen hundred rupees. और लोकेशन आपको मैंने बता दी, ये जो लोधा के बंगलोज हैं इसके बैक साइड में ही है। और ये लोढ़ा का टाउनशिप भी काफ़ी बड़ा है। ये एक तो इनका पहले का ये क्लब हाउस है जो कॉमन क्लब हाउस है, उसके बाद इनका the reserve करके प्रीमियम कैटेगरी है, उसका ये स्विमिंग पूल है, टेरेस स्विमिंग पूल और क्लब हाउस है, और एक और क्लब हाउस इनका यहाँ पे है, और इसके बैक साइड में ये बंगलो। तो द लोढ़ा का भी जो प्रीमियम सेक्शन है उसको लग के हमारा पार्सल है। तो आप अगर देख रहे हैं प्लॉट, जल्द से जल्द आइए और ग्रैब कीजिए। और बाकी जो मैं आपको बता रहा था, बहुत सारे लोग अभी सर्च कर रहे हैं नेरे कासरसाई साइड। देखिए आपको मैंने ये एरिया दिखाया, आपको कितना यहाँ पे ऑर्गेनाइज डेवलपमेंट दिख रहा है। अभी चलते हैं हम लोग नेरे कासरसाई, there is nothing. ये आप देखेंगे नेरे इज होली, मतलब एक थोड़ा सा अनऑर्गेनाइज डेवलपमेंट हो रहा है, थोड़ा सा मैं कहूँगा कि स्लम टाइप का डेवलपमेंट हो रहा है। यहाँ पे अगर आप प्लॉट भी लेते हैं तो आपको एक एक दो दो घंटे के वही बंगलोज दिखेंगे, वही बिल्डिंग्स दिखेंगी जो इलीगली लोग बना रहे हैं। और कासरसाई भी उस टाइप का ही। और मारुंजी तो ऑलरेडी मेरे को लगता है कि मारुंजी पूरी तरह से ठीक है, कोल्टे पाटे लाइफ रिपब्लिक एक टाउनशिप है जो कि थोड़ा सा ऑर्गेनाइज डेवलपमेंट दिखता है। अपार्ट फ्रॉम that ये पूरा मारुंजी पूरा हौच पौच हो चुका है, वहाँ पे सब छोटे छोटे बंगलोज हैं या उस लेवल का crowd we are not getting in Marunji as per as my knowledge, correct me if I am wrong. ये आप देख सकते हैं मारुंजी पूरा मतलब अनऑथराइज डेवलपमेंट बहुत हो गया है मारुंजी में, और थोड़ा सा छोटे प्लॉट्स बहुत लिए लोगों ने। तो मैं इसलिए सजेस्ट भी करता हूँ, अगर आप कहीं पे भी प्लॉट ले रहे हैं तो at least three thousand square feet लीजिए, तो आप as a norms, as a collector norms, as a corporation norm आप बंगलो बना भी सकें। इसलिए हम लोग ट्राई करते हैं कि फाइव थाउजेंड एंड अबव का ही प्लॉट दें जिसमें ईजिली एक बंगलो तो बैठे। अभी ठीक है, सेवन विलेजेस तो प्रपोज हैं पी सी एम सी में, जैसे hinjewadi, मारुंजी, नेरे, Gahunje, जाम्बे, सांगवड़े, बट उसमें भी अगर आप लेते हैं तो I suggest at least three thousand and above का प्लॉट लीजिए तो आपको बेनिफिट होगा। But this location is next level. अभी यहाँ पे गोदरेज का मॉल भी शुरू हो जाएगा तो Gahunje, Kivale, Sangavade is going to be a next level. Apart from that अभी हमारे पास सांगवड़े में भी दो पार्सल्स हैं जो Gahunje के बैक साइड में आते हैं। ये आपको लोढ़ा का टाउनशिप है, इसके बैक साइड में हमारे पास, मैं दिखा देता हूँ, उसका अभी रोड का भी काम हो गया है हमारा सांगोड़े के, वहाँ पे थोड़ा सा आपको रेट में और बेनिफिट हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं ये, और इसके सामने ही एक बड़े बिल्डर का भी पार, बहुत अभी हो क्या रहा है, सांगोड़े हो, Gahunje हो या फिर जाम्बे टाइप का एरिया, वहाँ पे सब बड़े बड़े बिल्डर्स का एक्विजिशन चालू है। तो यहाँ पे भी मैं प्लॉट दे सकता हूँ आपको, ऑलरेडी रोड का काम हो चुका है। और इधर भी मैं आपको दे सकता हूँ, ये भी जो पार्क स्ट्रीट करके हमारा फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, इधर भी आपको प्लॉट मिल सकता है, जो कि किवले को लग के ही आता है ये भी एरिया। आप मैप में देखेंगे तो it's all are accessible. तो मेन पॉइंट पे आते हैं। अभी जो मैंने आपको प्लॉट बताया Gahunje में, वो भी लोढ़ा की टाउनशिप को लग के, वो इस एरिया में प्लॉट्स हैं। आप आइए, विजिट कीजिए, you will get the whole detail. बाकी की चीज़ों के लिए कॉल कीजिए और बने रहिए हमारे साथ, और कमेंट करके बताइए आपको इस वीडियो से कुछ इंसाइट मिली कि नहीं। एंड thank you दोस्तों, have a good day, bye, take care.